वंदे मातरम साथियों, आज की इस क्लास में हम सेट की जो विज्ञप्ति है, इस विज्ञप्ति में आप अभ्यर्थियों के लगातार क्वेश्चंस आ रहे हैं कि क्या कैसे हैं, तो इस पूरी सेट की विज्ञप्ति का हम विश्लेषण करेंगे कि किस कैटेगरी को कितना परसेंटेज चाहिए, कब से कब फॉर्म भरे जाएंगे, क्या प्रतिशत अंक है, परीक्षा पैटर्न किसका किस तरह का रहेगा, और जो पीजी अपीयर स्टूडेंट है उनकी क्या स्थिति है, कैसे वो करेंगे, और भी जो भी पूरी तरह से हम कहें कि जो ये सेट की क्या है, सेट की विज्ञप्ति है, इस सेट की विज्ञप्ति का विश्लेषण करते हैं ताकि आपके सभी डाउट है वो पूरी तरह से क्लियर हो जाए। तो अभी अपने देखते हैं विज्ञप्ति को और बड़े ही ध्यानपूर्वक सभी साथियों को देखना है, बाकी ताकि किसी भी प्रकार के क्या है डाउट्स है, ये डाउट्स आपके मन में नहीं रहे, किसी प्रकार के कोई भी डाउट्स हैं ये आपके मन में न रहे, ये अपने चाह रहे हैं, क्योंकि बार-बार आप साथियों के क्वेश्चन आ रहे हैं इस पे। देखिए ये विस्तृत विज्ञप्ति है जो किसने कौन जारी कर रहा है, जारी कर रहा है इसको वो कर रहा है हमारा गुरु गोविंद सिंह, गोविंद गुरु ट्राइबल जो यूनिवर्सिटी है, गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी बांसवाड़ा है, इसने ये विज्ञप्ति जारी की है। और कब की है? 9 जनवरी को की है। ठीक है, अब 9 जनवरी को की है। एक तो सीधा सीधा क्योंकि हमारे फर्स्ट पेपर में क्या है, उच्च शिक्षा संस्थान, उच्च शिक्षा से संबंधित उच्च शिक्षा प्रणाली है, ये 10वीं यूनिट है, उसमें से हमारे 5 क्वेश्चन आने हैं। तो एक अच्छी तरह से आप ध्यान रखिएगा कि हमारे क्या है कि कौन सी यूनिवर्सिटी करवा रही है। इससे पहले हमेशा क्या है Rpsc ने करवाया है, राजस्थान लोक सेवा आयोग ने सेट को करवाया है। 2013 के बाद नहीं हुआ है, हम सभी को पता है। पहली बार कोई विश्वविद्यालय इस परीक्षा को आयोजित कर रहा है और वो कौन सा विश्वविद्यालय है? गोविंद गुरु ट्राइबल यूनिवर्सिटी बांसवाड़ा है, ये आयोजित कर रहा है। अब देखिए इसमें एक चीज तो अपने को ध्यान रखनी है मित्रों कि इसमें टोटल 29 सब्जेक्ट है। ये तो सारी विज्ञप्ति ये मैंने डाल भी दी है टेलीग्राम पे, आप सभी के पास पहुंच भी गई होगी, काफी वायरल हो रही है। पर आपको जहां दिक्कत आ रही है उनकी हम एक एक करके बात करते हैं। अब देखिए यहाँ अपने को ये ध्यान रखना है कि एक तो इसमें नोट दिया गया है कि the candidate, candidate with master degree in geography with specialization is population study are also eligible appear in subject population studies, code number एक सौ तीन जीरो डबल टू टू यानी one zero three zero double two है। ये जो कोड नंबर पॉपुलेशन स्टडी है इसमें ज्योग्राफी का स्टूडेंट भी क्या है सेट कर सकता है, पर उस ज्योग्राफी के स्टूडेंट को क्या होना चाहिए, स्पेशलाइजेशन होना चाहिए उसका किसमें, पॉपुलेशन स्टडी में, तो वो ज्योग्राफी के साथ इसमें भी भर सकता है।
एक बात तो ये ध्यान रखनी है। दूसरा इसमें देखिए इसको एक एक करके कि जनरल, अनरिजर्व्ड, जनरल ईडब्ल्यूएस, ये विशेषकर ध्यान रखिएगा, ईडब्ल्यूएस के अभ्यर्थियों के ज्यादा सवाल आ रहे हैं कि कोई भी जनरल कह दें या कह दें जो आरक्षित नहीं है, अनारक्षित वर्ग है, और इनमें एक ईडब्ल्यूएस है जो क्या है ईडब्ल्यूएस जनरल में है, ये आरक्षित वर्ग में है। ये क्या है कि इसके जो कैंडिडेट है इनको सिक्योर एटलीस्ट कम से कम कितने 55% मार्क्स आपको चाहिए without round off in master degree और equivalent examination for universities institutes and recognise by UGC eligible for this test. यानी कुल मिला के क्या है कि पीजी में आपको 55% चाहिए। कौन से अभ्यर्थियों को चाहिए? 50% वाले भी आगे आ रहे हैं। पूरा इसको देखें पहले, है ना, कि इसमें जो जनरल है या अनरिजर्व्ड है और ईडब्ल्यूएस है, इन कैंडिडेट को 55% चाहिए कम से कम, ठीक है। इसके बाद में द अदर बैकवर्ड क्लासेज यानी OBC belonging to non creamy layer, scheduled caste यानी एससी, शेड्यूल्ड ट्राइब्स यानी ST, persons with disability PWD और थर्ड जेंडर यानी जो क्या है कि हमारे दिव्यांग साथी हैं और ट्रांस थर्ड जेंडर हैं, ये कैंडिडेट है who have secured at least 50%। PG में 50% चाहिए। 50% वाले कौन कौन से हो गए? एक तो ओबीसी जो नॉन क्रीमियर, नॉन क्रीमिलेयर में आता है, एक एससी का कैंडिडेट है, एसटी का है, हमारे जो दिव्यांग मित्र है वो, और क्या है कि यहाँ अपने को ध्यान रखने एक कैटेगरी थर्ड जेंडर है। थर्ड जेंडर जो है जिनको हम ट्रांसजेंडर भी कह देते हैं, थर्ड जेंडर के जो साथी हैं वे वाले, इन सभी को क्या है, इन सभी को 50% कम से कम अगर उनके पीजी में है तो वो सेट के लिए अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। इतना अधिक एक एक चीज पे आगे बढ़ते हैं। लास्ट में जो भी डाउट्स आप और आ रहे हैं कुछ साथियों के, जैसे विडो कैटेगरी है उसका उल्लेख नहीं हुआ है, हमारे भूतपूर्व सैनिक है उनका उल्लेख नहीं हुआ है, उनकी बात भी अपनी लेवल पे करेंगे। पहले एक बार पूरी विज्ञप्ति को हम देखते हैं कि इसमें क्या दिया गया है। अब पहला पोर्शन तो कंप्लीट होता है, पोर्शन नंबर ए यानी पॉइंट नंबर एक। पॉइंट नंबर टू देखिए, candidate who are pursuing their master degree or equivalent course or candidate who are appeared to their qualifying master degree final year.
examination and whose result is still awaited or candidate whose qualifying examination have been delayed may also be apply for this test. यानी कुल मिला के इसकी क्या बात है कि जो फाइनल में विद्यार्थी है, कौन से में, पीजी फाइनल ईयर में जो विद्यार्थी है जिसका प्री का रिजल्ट आ चुका है, प्री रिजल्ट आपका आ चुका है, अभी आप पीजी फाइनल ईयर में हैं, तो आपको क्या है कि आप इसमें भर सकते हैं। यानी फाइनल के आपके एग्जाम होने बाकी हैं तो भी आप भर सकते हैं, आप सेट का भर सकते हैं और सेट फाइनल ईयर वाले भर सकते हैं। पर अपने को क्या है कि पीजी होने के बाद उसमें 50 और 55% कैटेगरी के हिसाब से हमारे होने चाहिए, ये बात है इसमें कही गई है। कुल मिला के ये फाइनल ईयर वाला स्टूडेंट भर सकता है यहां तक। However, however, such candidates will admitted provisionally and shall be considered eligible for award of eligibility only after they have passed their degree, master degree and equivalent examination at least 55% और 50% in case of जो हमारे जो कैंडिडेट थे उन साथियों के। यानी क्या है कि आपका फाइनल ईयर वाले भर सकते हैं, ये पूरी व्याख्या उसी की की गई है, पर आपको क्या है कि 50 और 55% कैटेगरी के अनुसार होने चाहिए। यहाँ देखिए एक विशेष बात ये है साथियों कि आप क्या है कि प्रीवियस तो किया हुआ होना चाहिए, फाइनल में आपका होना चाहिए, पर यहाँ डिग्री चाहे नेट की हो चाहे सेट की हो, दोनों ही ये कहती है कि जिस दिन आपका नेट और सेट होता है उसके 2 साल बाद तक, कितना सुने ध्यान से, 2 साल बाद तक आपकी पीजी होनी चाहिए इन परसेंटेज के द्वारा, 2 साल बाद तक तो आपकी एलिजिबल डिग्री है। अब देखो इसमें लिखा हुआ है such candidate must complete their master degree or equivalent examination within 2 years, 2 years from date of SET result. ये देखिए इसको ध्यान से देखना है कि सेट रिजल्ट से 2 साल तक होना चाहिए, हालांकि फाइनल वाला भर सकता है तो 1 साल में ही आ जाएगा, पर 2 साल तक क्या है कि आपका रिजल्ट आया हुआ होना चाहिए। पर परसेंटेज 55 अगर आप उस कैटेगरी में 50 है तो जिन कैटेगरी की बात कर रहे हैं 50 और 55 होना चाहिए, ठीक है। तो ये बात है कि आप ईयर वाले भर सकते हैं और 2 साल बाद तक आपकी डिग्री कंप्लीट होनी चाहिए रिजल्ट है। Candidate belonging to the third gender category are eligible to draw the same relaxation fee and eligible criteria for SET are available SC, ST, PWD. यानी ये तो फीस के बारे में बताया गया कि SC, ST, PWD की जो फीस है उसी के अनुसार थर्ड जेंडर की फीस रहेगी, ठीक है। The subject wise qualifying cut off of this category would be lowest among those SC, ST, OBC, non creamy layer, general EWS category in corresponding subject.
है ना। तो इसमें क्या है कि ये सब्जेक्ट वाइज जो क्वालिफाइंग कट ऑफ है वो category would be lowest among the क्या है इनमें, ये तो क्या कट ऑफ के बारे में टोटली बताया गया है कि कट ऑफ थर्ड जेंडर की भी ठीक उसी तरह से बनेगी, थर्ड जेंडर की फीस भी उसी तरह से इन कैटेगरी के अनुसार लगेगी, ठीक है। चौथा पॉइंट हमारा है वो क्या है कि candidate are required to appear in subject of their post graduation only. Candidate वही अप्लाई कर सकते हैं जिसमें उन्होंने पीजी किया है, पोस्ट ग्रेजुएशन किया है। यानी जैसे क्या है कि मान लें कि जैसे मैंने बीएससी किया है और बीए के बाद में मैंने एमए History किया है, तो मैं क्या है History के लिए अप्लाई कर सकता हूं, कोई साइंस के सब्जेक्ट के लिए नहीं कर सकता। नंबर एक बात। नंबर दो क्या है, नंबर दो ये है कि आप यूजी को एक साइड में रख दीजिए, यूजी कहीं भी कोई काम में नहीं आनी, न तो असिस्टेंट प्रोफेसर में आनी है और न क्या है कि यहाँ आनी है। ये ध्यान रखिए, पीजी में ही जो सब्जेक्ट है उसी में आप सेट और नेट कर सकते हैं। In the case of subject a candidate is not included in the list of SET subject, the candidate may appear in UGC NET और UGC CSIR NET which is held in twice a year. अब देखिए ये अच्छी बात कही गई है, क्या कही गई है कि हमारे सेट में टोटल सब्जेक्ट कितने हैं? सेट में हमने यहाँ उनतीस सब्जेक्ट रखे हैं, कितने? 29 सब्जेक्ट। सेट में सब्जेक्ट कितने घोषित किए हैं? सेट में सब्जेक्ट किए हैं 29, जबकि हमारी नेट और सीएसआईआर नेट है जो साइंस सब्जेक्ट के लिए होती है, यूजीसी सीएसआईआर ये तो साइंस स्टूडेंट के लिए रहती है, होती है, और यूजीसी नेट है ये आर्ट्स और कॉमर्स स्टूडेंट के लिए रहती हैं। तो ये वाली है क्या है कि ये सेट में उनतीस है, अगर आपका सब्जेक्ट सेट में नहीं है तो इसमें कहा गया कि आप नेट कर सकते हैं, क्योंकि सेट तो आपकी होगी नहीं, नेट कर सकते हैं क्योंकि एक साल में ट्वाइस ही है, यानी एक साल में दो बार जो होती है। अब की बार तो तीन बार हो रही है, 2022 पहला साल है जिसमें नेट तीन बार हो रही है, ठीक है, बाकी जून और दिसंबर दो बार होती है। तो जो सब्जेक्ट नहीं है वो नेट की तैयारी करें, सेट में तो नहीं है तो आपका फिर नहीं है, इसमें ये सीधा सीधा कहा गया है। अगला देखिए वैलिडिटी, यानी सेट की वैलिडिटी क्या रहेगी। The SET certificate is valid the particular state only and forever. ये दो बातें ध्यान रखें कि सेट है वो एलिजिबल किसमें होगी, पर्टिकुलर स्टेट ओनली, यानी राजस्थान में सेट हो रही है तो ये केवल और केवल राजस्थान में ही एलिजिबल रहेगा असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। ऐसे नहीं है कि कल को मध्य प्रदेश, पंजाब, यूपी में निकले तो सेट वाला भर सकता है, नहीं भर सकता, केवल राजस्थान के लिए एलिजिबल है। नंबर एक, पर्टिकुलर स्टेट के लिए। और सेकंड क्या है, फॉर एवर, यानी इसकी वैलिडिटी है वो हम कह दें अनलिमिटेड है, या कह दें लाइफ टाइम है, या क्या कहते हैं लाइफ टाइम है इसकी वैलिडिटी। यानी हमारी ये वैलिडिटी रहेगी, ये क्या रहेगी, ये वैलिडिटी लाइफ टाइम रहेगी, ये अपने को ध्यान रखना है। ठीक है साथियों, इसके बाद इसके बाद में the post of lecture assistant professor may be made among the SET qualified candidate by university college recruitment agency per their prescribed procedure and rules and regulation. यानी कुल मिला के इन पद के लिए हमें असिस्टेंट प्रोफेसर पद के लिए हम कर रहे हैं तो उसके लिए है। अब देखिए ये हमारा स्कीम ऑफ टेस्ट, यानी हम इसको संक्षेप में कह दें कि हमारा परीक्षा का पैटर्न किस रूप में रहेगा, क्या रहेगा परीक्षा का पैटर्न है ये हमारा किस रूप में रहना है, इसकी हम बात करते हैं। तो परीक्षा के पैटर्न में देखिए अभी अच्छी तरह से आप देख लें, अभी भी क्या है कि बहुत से अभ्यर्थी हैं, क्योंकि 2019 जून 2019 है ना, उसके बाद में नेट में परिवर्तन आया है। और सेट अपनी अंतिम कब हुई थी, सेट अपनी अंतिम बार हुई थी वो हुई थी 2013 में। सेट हमेशा ही नेट को फॉलो करता है और पूरा सिलेबस किसका देता है, पूरा का पूरा सिलेबस वो नेट का ही देता है। अभी भी इन्होंने लिखा है नीचे देखना कि ये तो या तो हमारे कॉलेज की साइट से ले लो या आप यूजीसी नेट की साइट से सिलेबस ले लो, सेम है, वही सिलेबस है, वो वहां से उठा के यहाँ रखा है इन्होंने। ठीक है, तो अब यूजीसी नेट में जून 2019 से पहले तीन पेपर होते थे, तो सेट 2013 वाली थी तो उसमें भी तीन पेपर थे। अब बहुत से अभ्यर्थी ये कहते हैं सेकंड और थर्ड पेपर, सेकंड थर्ड कुछ नहीं है अब इस बार, इस बार दो ही पेपर है, क्योंकि जून 2019 के बाद में नेट दो पेपर लेने लग गया। एक तो कौन सा पेपर फर्स्ट जो सभी के लिए कॉमन है, और एक पेपर सेकंड। तो ये आप ध्यान रखें। ध्यान देखिए, the test will be two consist of two papers, दो पेपर होंगे, both papers will consist of objective type, दोनों पेपर किस प्रकार के होंगे, ऑब्जेक्टिव टाइप होंगे। और there will be no break between papers. यहाँ यानी ये अपने को ध्यान रखना है कि जैसे हम पेपर 19 मार्च का हमारा पेपर है, पेपर देने जा रहे हैं, आपको सीट पर वहीं बैठे रहना है, आपको पहले फर्स्ट पेपर आएगा, आपको टाइम दिया जाएगा सवा घंटे का या एक घंटे का, सवा घंटे का देते हैं, ठीक है, सवा एक घंटा मान लो, सवा घंटा मान लो, उसमें आपको 50 क्वेश्चन करने हैं। तो तुरंत वो क्या करेंगे, पेपर हमने फर्स्ट हल किया, वो पेपर हल अपने से फर्स्ट ले लेंगे और कहेंगे यहीं बैठे रहें, और तुरंत हमको सेकंड पेपर दे देंगे वहीं बैठे बैठे। फिर अगले दो घंटे में हमको क्या करना होता है, सेकंड पेपर सॉल्यूशन करना होता है, और सेकंड पेपर करके हम वहां से आ सकते हैं। अब देखो यहाँ ये स्कीम हमारी है, अब दो पेपर हैं, इनमें जो फर्स्ट पेपर है वो 100 अंक का है, बहुत ही ज्यादा क्या है ये पेपर जो फर्स्ट है मित्रों, ये पेपर फर्स्ट है आपके लिए अहम भूमिका निभाएगा। छोटा सिलेबस है, लिमिटेड सिलेबस है, थोड़ा सा ध्यान देंगे तो बहुत ही अच्छा स्कोर करेंगे, यानी इसमें हम 90 प्लस का स्कोर कर सकते हैं, ये आप ध्यान रखें, ठीक है। इसमें 50 क्वेश्चन होंगे, 100 अंक का होगा, 50 होंगे तो एक क्वेश्चन कितने अंक का हो गया, 2 अंक का, ऑब्जेक्टिव टाइप होगा। There question in paper in intend to assess the teaching and research aptitude of candidate. It will be primarily be designed to test reasoning ability, reading, comprehension, divergent thinking and general awareness of the candidate. यानी कुल मिला के आपने ये कहें कि कॉमन एक जनरल नॉलेज, जनरल उसका अवेयरनेस होना चाहिए स्टूडेंट का। इसमें 10 यूनिट है, 10 यूनिट में हमारी टीचिंग एप्टीट्यूड भी आएगा, रिसर्च एप्टीट्यूड भी आएगा, इसमें आईसीटी भी आएगी, इसमें मैथमेटिकल, अम, रीजनिंग भी आएगी, रीजनिंग भी आएगी, मैथमेटिकल पोर्शन भी आएगा। तो सारी चीजें थोड़ी थोड़ी रहेगी। 3 मैथमेटिकल यूनिट अपनी रहेगी, एक आईसीटी की रहेगी और 6 पोर्शन है, 6 यूनिट है, उनमें टीचिंग एप्टीट्यूड, रिसर्च एप्टीट्यूड, इसके अलावा हमारा उच्च अध्ययन शिक्षा प्रणाली है, हमारी पर्यावरण है, लोग है, उसके बारे में जानकारी है, पैराग्राफ है, पैराग्राफ की एक फुल फ्लैश यूनिट है। यानी ये टोटल 10, ये मैंने टेलीग्राम पे डाल दिए। जो साथी टेलीग्राम ज्वाइन नहीं किया ना, वो टेलीग्राम ज्वाइन कर लें, वहां पीडीएफ आपको मिल जाएगी। U S S at the rate U S S one two three, इस पे आप सर्च करेंगे ना तो आपको Telegram Channel मिल जाएगा हमारा, और उस पे सारी पीडीएफ, इस विज्ञप्ति की पीडीएफ, पेपर फर्स्ट की पीडीएफ, History की पीडीएफ, History के जो पेपर है उसकी पीडीएफ वो आपको अवेलेबल है, वो आप वहां से प्राप्त कर सकते हैं। अब देखिए ये जो पेपर होगा ये टोटल 3 घंटे का होगा, टोटल यानी दोनों पेपर 3 घंटे के होंगे, without any break. All question are compulsory, सभी करने अनिवार्य है और करने भी चाहिए, कारण कि इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है। तो नेगेटिव मार्किंग नहीं होती तो वहां हमें सभी करने चाहिए, ये तो है। सेकंड क्या है, पेपर सेकंड में 200 अंक रहेंगे, 100 क्वेश्चन आएंगे। ये हमारा सब्जेक्ट का रहेगा, जिसमें भी हमने पीजी किया है वो क्या है, 100 क्वेश्चन आएंगे, 200 अंक का रहेगा, यानी टोटल 300 अंक का होना है। This is based on subject selected by the candidate and will assess domain knowledge. और ये उसका रहेगा 3 घंटे का दोनों का टाइम रहेगा, यानी हमारे पास 150 क्वेश्चन रहेंगे और इन 150 क्वेश्चन को हमें 3 घंटे में करना है।
बड़ा पर्याप्त टाइम है, पर थोड़ा सा ध्यान रखें कि फर्स्ट पेपर की अगर प्रैक्टिस कर रखी है तो ही वो घंटे सवा घंटे में होगा, अन्यथा की स्थिति में नहीं होगा। तो फर्स्ट पेपर करते समय बड़ा ही सचेत रहें, क्योंकि सब्जेक्ट में तो क्या है, सब्जेक्ट के सौ क्वेश्चन है वो घंटे सवा घंटे में हो जाएंगे, आपके पास दो घंटे रहेंगे, इसमें टाइम बचेगा। अगर आपका क्या है सब्जेक्ट कॉमर्स में जैसे ईएफएम वगैरह या क्या अकाउंट्स वगैरह नहीं है, यानी कॉमर्स वाले पोर्शन जो आते हैं आपके, mathematics वाले हैं उनके लिए टाइम कम रहता है, है ना। बाकी और के लिए जो स्टूडेंट है जिनके क्या हल करना होता है क्वेश्चन, उनको तो टाइम कम रहता है सब्जेक्ट में भी, पर जो सिंपली आर्ट्स के स्टूडेंट है, सिंपली जो स्टूडेंट है सिंपल रहते हैं, लिटरेचर की जो सब्जेक्ट्स रहते हैं उनमें टाइम पर्याप्त रहता है, ठीक है। इसके बाद में अगले वाला आपने को देखना है कि medium of question paper, the medium of question paper shall be English और हिंदी ओनली, यानी बाइलिंगुअल होगा, हिंदी में भी होगा और इंग्लिश में भी होगा, आप जिसमें भी करना चाहें वो सुटेबल है, वो ठीक है। मैं हिंदी माध्यम के विद्यार्थियों को यहाँ एक विशेष सुझाव देना चाहूंगा कि कई बार क्या होता है कि हम देखते हैं कि हिंदी और इंग्लिश, जैसे हिंदी में कोई भी क्वेश्चन पढ़ते हैं, कोई भी क्वेश्चन पढ़ते हैं हम उसका समझ नहीं पाते, तो आप तुरंत इंग्लिश देखिए, क्या देखिए, इंग्लिश देखिए। कई बार क्या होता है इंग्लिश और हिंदी में मिसप्रिंट हो जाता है, मिसप्रिंट हो जाता है। कभी भी मिसप्रिंट हुआ, ये देखिए स्पष्ट नियम है, ध्यान रखेंगे, अगर मिसप्रिंट है तो हमेशा इंग्लिश ही सही मानी जाएगी, हमेशा इंग्लिश ही सही मानी जाएगी, हिंदी में चाहे कुछ भी लिखा है, सही भी लिखा है तो भी गलत मानी जाएगी। आप ये ध्यान रखें, ये स्पष्ट रूप है कि जब भी दोनों में अंतर आएगा कोई भी, तो फाइनली जो सही माना जाएगा वो इंग्लिश में लिखा हुआ सही माना जाएगा। तो आप इंग्लिश वर्जन भी हिंदी माध्यम वाले विद्यार्थी फटाक से एक बार साथ में देखते रहें जब भी पेपर करें, ठीक है। In case of any ambiguity and translation and construction of a question the in the exam its English version shall be, ये देखिए बताया गया है वही जो मैं बता रहा हूं, English version shall be treated as a final and decision of university shall be final in this regard, यानी इंग्लिश वर्जन ही मान्य माना जाएगा, कैसे भी कोई भी दिक्कत आएगी, ठीक है। इसके बाद में क्या रहेगा marking, each question carries two marks, हर क्वेश्चन के दो अंक होंगे। For each correct response candidate two marks, हर एक सही रिस्पॉन्स के लिए कैंडिडेट क्या करेगा, दो अंक प्राप्त करेगा। There is no negative marking for incorrect response, ये आप ध्यान रखें कि नेगेटिव मार्किंग नहीं है, क्या है, नेगेटिव मार्किंग है ये इसमें नहीं है, इसलिए आपको सारे के सारे क्वेश्चन करने चाहिए, चाहे आप नेट हैं चाहे आप सेट में पेपर दे रहे हैं, यहाँ नेगेटिव मार्किंग नहीं है, तो सारे क्वेश्चन करके आए।
No marks will be given for question unanswered and unattempted. आपने कोई आंसर नहीं दिया तो उसके लिए कोई अंक नहीं मिलेगा, ये तो हम सभी को पता है। To answer a question the candidate need to choose one option, a correct option. ये देखिए सामान्य बातें लिखी है कि एक ही ऑप्शन चुनना चाहिए, ज्यादा चुनेंगे तो गलत माना जाएगा, वो चीजें हम सभी को पता होती है, ठीक है। तो यहाँ क्या है कि ये मेन चीजें ये इसमें बताई गई थी। अब देखिए सिलेबस, अब सिलेबस का देखिए, सिलेबस का मैंने आपको बता दिया है कि आप हमारे Telegram channel at the rate U S S one two three जब टेलीग्राम पे सर्च करेंगे तो हमारा जो ये उग्रसेन सिहाग Assistant Professor नाम से Telegram Channel आएगा और इस Telegram Channel पर आपको पीडीएफ मिल जाएगी हिंदी में, पेपर फर्स्ट के सिलेबस की भी और पेपर सेकंड History के सिलेबस की भी। और History और हिंदी की क्योंकि हम इसकी टेस्ट सीरीज भी शुरू कर रहे हैं, इसके लिए अभी आपको इसकी सूचना भी वहां मिल जाएगी। तो सारी तरह की हमारी नेट सेट से संबंधित सूचनाएं है वो हमारे Telegram Channel पर ही दी जाती है। The candidate may note be syllabus has been modified and the new syllabus applicable for June 2019। अब देखिए जून 2019 onward has also been notified through a public notice on NTA website. Syllabus can be download from the UGC website. अब देखिए यूजीसी हमारा यूजीसी नेट करवाती है और इसकी वेबसाइट है, इससे आप सिलेबस को ले सकते हैं क्योंकि वो डिटो सिलेबस है, है ना। या, या आप क्या है, या आप ये हमारी साइट है किसकी, ये हमारी साइट है यूनिवर्सिटी की, कौन सी, जो हम गोविंद गुरु टेक्निकल ट्राइब्स जो यूनिवर्सिटी है इसकी, तो इन दोनों में से कहीं से प्राप्त कर सकते हो। तो ये सिलेबस आपको मिल जाएगा। और इसके बाद में there is no upper limit, up, upper age limit, ये ध्यान रखें कि सेट के लिए कोई भी अधिकतम आयु सीमा नहीं है। आप 100 साल के हो सेट दे सकते हो, यानी कोई ऊपरी सीमा नहीं है, ये ध्यान रखेंगे। ये बार बार क्वेश्चन आता है आप सभी का, कोई ऊपरी आयु सीमा, ऊपरी आयु सीमा नहीं है, ये ध्यान रखें, क्योंकि आप सभी साथियों का ये क्वेश्चन आता है, बार बार आता है कि मैं इतने साल का हो गया, क्या मैं भर सकता हूं, नहीं भर सकता हूं। इसको अच्छी तरह से देखिए, ठीक है। इसके बाद में अब देखिए for general, SBC, OBC, creamy layer of Rajasthan state and out of state, इनके लिए फीस रखी गई है 1500 रुपए। EWS, SBC, OBC, non creamy layer के लिए फीस रखी गई है ये 1200 रुपए रखी गई है।
SC ST Rajasthan state और ऑल पीएच है और अपने थर्ड जेंडर है, इनके लिए साढ़े सात सौ रुपये रखी गई है। फीस ये रखी गई है। Submission the application form, application form है ये 12 जनवरी से स्टार्ट होंगे और 11 फरवरी तक भरे जाएंगे। तो 12 जनवरी से 11 फरवरी तक आप भर सकते हैं। और डेट ऑफ एग्जामिनेशन, एग्जाम आपका 19 मार्च को होगा। क्या होगा? 19 मार्च को आपका एग्जाम है, ये होना है, ये अपने को ध्यान रख लेना है। इसके बाद में अब देखिए आगे ये क्या कह रहा है भी, इसके अलावा भी कोई भी आपको सूचना चाहिए तो डिटेल्ड नोटिफिकेशन है, वो क्या है, ऑल रिलेवेंट गाइडेंस, ये आप यहां से डाउनलोड कर सकते हैं। कहां से? जो हमारी विश्वविद्यालय की साइट है W W W dot G G T U dot A C dot in से, यहां से आप क्या है कि जानकारी ले सकते हैं। सेट का जो टेस्ट है, सिलेबस की बात हमने कर ली कि सिलेबस हमारा वो रहेगा, ठीक है। और बाकी अप्लाई कहाँ कर सकते हैं, कैसे कर सकते हैं, एस एस ओ I D के थ्रू आप कर सकते हैं। ये तो अप्लाई करना तो हम सभी को आता है जो साथी करते हैं। ये हमारा क्या था, सेट था। अब देखिए यहाँ क्या है कि दो तीन बातें आती है आप कैंडिडेट की। एक कैंडिडेट तो ये कह रहे हैं कि जो ईडब्ल्यूएस है, इस ईडब्ल्यूएस में 55% रखा गया है, तो हमें रिजर्व कैटेगरी क्यों नहीं माना गया। एक क्या आते हैं कि विधवा कैटेगरी है, तलाकशुदा है, परित्यक्ता है, ये सभी कि इनको क्या है कि इसमें कहीं भी उल्लेखित नहीं किया गया है, ठीक है। और एक क्या है कि हमारे भूतपूर्व सैनिक हैं, इन भूतपूर्व सैनिक के बारे में कोई भी उल्लेख इसमें नहीं किया गया है। तो ये कैंडिडेट के क्या है कि ये जायज बातें हैं। एक तो ये मान के चलें कि विधवा परित्यक्ता है, ये तो हंड्रेड परसेंट क्या है, हंड्रेड परसेंट आपको क्या है कि ये मैं आज ही कह रहा हूं आपको, देख लेना, मैंने आपको एक महीने पहले कहा था सिलेबस डिटो नेट का रहेगा, नेट का रहा है। जो अभ्यर्थी उसी समय तैयार हो गए थे तो वो तैयार आगे बढ़ गए, बाकी रह गए। ये ध्यान रखें, ये हंड्रेड परसेंट पचास परसेंट होगी, है नहीं होगी, ये ध्यान रखना। कारण कि सभी रिजर्व कैटेगरियों को मिला है, वहीं इनको भी मिलेगा, ठीक है। ईडब्ल्यूएस है, ईडब्ल्यूएस वाले अभ्यर्थी अगर इसका विरोध करते हैं अविरोध दर्ज करवाते हैं तो उनकी भी संभावना रहेगी कि उनको 50% पर लाया जा सकता है। कोई कुछ नहीं होता, क्योंकि यूनिवर्सिटी को क्या करना है, यूनिवर्सिटी को एक परिशुद्ध पत्र ही निकालना है, यानी अपने को क्या है कि दोबारा एक छोटी सी विज्ञप्ति तो निकालनी है कि इनको ये छूट दी जाती है। तो ईडब्ल्यूएस है, इनको भी 50% हो सकता है अगर सही तरीके से बात को रखा जाए, और इनको 100% मिलेगा ही मिलेगा, ये तो श्योर है। तो आप निश्चित रहें, क्योंकि अभी अभ्यर्थियों के ये सवाल आ रहे थे कि हम क्या करें, कैसे करें, हमारे बारे में उल्लेख नहीं है, हमें 55 ही चाहिए क्या, हमारे तो 52 है, 53 है, तो ये कैटेगरी वाले तो ये ही रहेंगे, ठीक है। भूतपूर्व सैनिक हैं, ये भी यूनिवर्सिटी को अगर क्या कुछ अवगत करवाएं तो कुछ बन सकता है, बाकी ये तो ये हो सकता है, तो आप प्रयास कर सकते हैं। आज इतना ही साथियों, क्योंकि हमें विज्ञप्ति की क्या है पूर्ण जानकारी देनी थी। अब अगले वीडियो में हम क्या है कि टेस्ट सीरीज है उसके बारे में पूरी जानकारी लेके आएंगे, किस तरह से क्या रहेगी, ठीक है। आज इतना ही साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम।